राम राम सभी को। जैसा आप सभी लोग जानते हैं कि हम अभी तक राशियों की चर्चा कर रहे थे, तो चलिए इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और स्वागत करते हैं Guruji का।
जय भारता, जय भारता, जय भारता।
राम राम Guruji, कैसे हैं आप?
राम राम, एकदम ठीक हूँ।
Guruji, अभी तक हम राशियों की बात कर रहे थे और अब हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं आपसे सिंह राशि की बात। क्या ये सच में शेर जैसे बहादुर होते हैं?
देखिए, बहादुर हैं या नहीं है ये बहुत सारी चीज़ों पर निर्भर करता है, लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि ये आसानी से दबते नहीं हैं और बड़े ठहराव के साथ अपनी ज़िंदगी के डिसीजंस को लेते हैं। वाद विवाद में अक्सर घिरे रहते हैं क्योंकि ज़रा सी देर में ढिशुम ढिशुम कर सकते हैं। तो सिंह राशि के लोगों को गुस्सा बहुत तेज़ होता है, ये बात तो है, और वो दबा लें बाकी ग्रहों के अनुसार वो एक अलग बात है, लेकिन सिंह राशि के लोगों को गुस्सा रहता है। एक और चीज़ ये है, सिंह राशि के लोगों के अंदर नेतृत्व क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर ये ठीक से अपनी ज़िंदगी को एक ढर्रे पर चलाएं, आ, सही रास्ता पकड़ें, तो ये आगे जाकर अच्छे नेता बन सकते हैं। इनके अंदर वो पावर्स होती हैं, नेतृत्व क्षमता होती है और ये एकदम लीड फ्रॉम द फ्रंट करने की इनकी टेंडेंसी होती है और इनकी ये आदत बन जाती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये वीर राशि है, ये साहसी राशि है और इसके अंदर वीरता, निडरता, साहस, ये गुण तो होते हैं। अब वो गुण कितने ज़्यादा हैं या ये कितना उसे डेवलप कर पाते हैं ये अलग बात है, लेकिन वो गुण होते हैं। और अगर ये थोड़ा सा अच्छा सा उपाय कर लें तो ये जीवन में बहुत उन्नति कर सकते हैं और वो भी आसानी से। संघर्ष तो ज़रूर रहेगा, लेकिन ये उन्नति करते जाएंगे।
तो मैं दोष पूछूं पहले या आप उपाय बताएंगे?
दोष देखिए क्या होता है, सिंह राशि के लोगों में क्रोध बहुत ज़्यादा होने की वजह से ये बहुत जल्दी दूसरों से नाराज़ हो जाते हैं।
दोष।
अगर ये अपना ये दोष दूर कर लें तो बिल्कुल एकदम सोने लोग होते हैं, सोने जैसे खरे लोग होते हैं, लेकिन ये दुख दूर करना थोड़ा मुश्किल है। घर परिवार में इनको बहुत ज़्यादा रुचि नहीं रहती है और वैवाहिक जीवन में भी इनको बहुत ज़्यादा रुचि नहीं रहती, आगे जाकर वो दिन ब दिन कम होती चलती है। इसलिए मैं इन्हें सलाह यही देता हूँ कि ये जो विवाह करें में तो उसमें सिंह राशि के व्यक्ति से ना करें, ये कुंभ राशि के व्यक्ति से कर सकते हैं, ये कर्क राशि के व्यक्ति से कर सकते हैं, लेकिन सिंह राशि के व्यक्ति से अगर विवाह करेंगे तो दोनों मिलकर ढुशुम ढुशुम करेंगे, ये तय बात है, क्योंकि दोनों दोनों ही गर्म खून है एकदम से। तो ये बात का ध्यान रखें। दूसरी चीज़ जो ध्यान रखने वाली है कि इनको अपने खान पान का बहुत ध्यान रखना होगा, नहीं तो दोनों ही लोग बीमार बहुत ज़्यादा रहेंगे। सिंह राशि के लोग ख़ासतौर से हड्डियों की समस्याओं से बहुत जल्दी घिर जाते हैं, इसलिए इन्हें ध्यान रखना होगा। तीसरी बात क्या है कि आँखों को लेकर इन्हें बहुत अलर्ट रहने की आवश्यकता है, क्योंकि वहाँ भी ये परेशानियाँ फेस कर सकते हैं। सिंह राशि के लोगों का पिता से अगर दूरी है तो ये एक तरीके से अच्छा ही है, यद्यपि ये होना नहीं चाहिए, लेकिन एक तरीके से अच्छा यही है। अन्यथा पिताजी से पटेगी नहीं, आए दिन झगड़ा होता रहेगा और घर में उससे कलह भी मच जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो सिंह राशि के लोग शूरवीर हैं, मस्त हैं, महत्वाकांक्षी हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, हड्डियां कमज़ोर हैं, लेकिन फिर भी अपना मार्ग हिम्मत के साथ ये बनाते हैं, क्योंकि इनके अंदर नेतृत्व क्षमता बचपन से ही होती है, प्राकृतिक रूप से ही होती है। इसलिए थोड़े से उपाय कर लें, थोड़ी सी मेहनत कर लें, तो अपनी फील्ड में ये लोग बेहतरीन नेतृत्व कर सकते हैं और ऊंचाइयों तक पहुंच सकते हैं।
और इनके लिए कुछ उपाय?
सिंह राशि के लोगों को गायत्री मंत्र का या आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ जरूर करना चाहिए, एक बात। दूसरी चीज़ ये है कि रविवार के दिन इन्हें कुछ भी कम ज़्यादा लेकिन दान ज़रूर लगा निकाल लेना चाहिए। अगर ये ज़्यादा परेशान हो किसी कारणवश, ये बहुत ज़्यादा परेशान हो, तो रविवार को दिन में नमक नहीं खाएं। बस ये उपाय है, कर लेंगे तो लाभ में रहेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद Guruji. अब कन्या राशि की बात करते हैं।
कन्या राशि के लोग बड़े ज़हीन होते हैं, इनका दिमाग बड़ा अच्छा होता है, इंटेलेक्चुअल होते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी समस्या है कि अब जैसे ईश्वर ने हर एक की ज़िंदगी में कुछ ना कुछ कमी छोड़ दी है, तो इनकी ज़िंदगी में भी एक कमी रहती है और वो है जल्दबाजी। जल्दबाजी के चलते ये परेशान रहते हैं और जल्दबाजी के चलते ये परेशान करते भी हैं। इनके दोस्त, इनके घर वाले इनकी जल्दबाजी से बड़े परेशान हो जाते हैं, तो इन्हें अपनी जल्दबाजी पे कंट्रोल करना होगा। एक चीज़ और है, देखिए जो संबंध होते हैं कहीं कहीं वो संबंध उतने प्रोफेशनल नहीं होते जितना आजकल हम उन्हें बना रहे हैं। उनमें प्यार होता है, अपनापन होता है, लेकिन कन्या राशि के लोग हर चीज़ को कैलकुलेट करते हैं, हर चीज़ को तोलते मोलते हैं, हर चीज़ में ये नफ़ा नुकसान देखते हैं और तब कहीं जाकर ये अपना संबंध बनाते हैं और वो संबंध ज़्यादा लंबे समय तक टिकते नहीं हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। सिंह राशि, कन्या राशि के लोगों का यदि शरीर पतला है तो अच्छा है, और अगर इनके शरीर बल्कि हो जाते हैं तो इसका मतलब यह है कि आने वाला वक्त कोई बहुत ज़्यादा अच्छा इनका नहीं होगा और इन्हें बहुत स्ट्रगल करने के बाद ही कुछ प्राप्ति होगी।
जी, कन्या राशि के लिए कुछ उपाय?
बुआ जी को, छोटे भाई बहनों को, भांजे भांजियों को गोलगप्पे खिलाते रहे। विचित्र सा उपाय है, लेकिन ये फ़ायदा बहुत करता है। दूसरी चीज़ ये है कि रिश्तों में कैलकुलेट करना छोड़ दें और रिश्तों को एंजॉय करें, रिश्तों को एंजॉय करवाएं और रिश्तों को ढंग से निभाने की आदत डाल लें।
तो कन्या राशि को तो अपने रिश्ते बहुत अच्छे से निभाने हैं और तुला राशि को क्या करना है?
तुला राशि का जो व्यवहार होता है ये बड़ा अच्छा होता है, सौम्य होता है, इसमें कला होती है, ये इंटेलेक्चुअल्स होते हैं और ये गवर्नमेंट में भी अच्छी पोजीशन पे पहुंच सकते हैं। लेकिन तुला राशि के लोगों को जो परेशानी होती है वो ये होती है कि या तो ये बिल्कुल इंट्रोवर्ट हो जाएंगे, अपने ही अंदर घूमते रहेंगे, बस बाहर अपनी बात कह ही नहीं पाएंगे, और या फिर इनके अंदर अचानक बहुत तेज़ गुस्सा आएगा जिसकी वजह से ये गड़बड़ कर बैठेंगे। लेकिन फिर भी एक अच्छी राशि है तुला राशि, और तुला राशि की सौम्यता, तुला राशि की सभ्यता और इसका इसका इंटेलेक्ट, ये कुल मिला के बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन बनता है और ऐसे लोग जीवन में बहुत उन्नति करते हैं।
तो अपनी गड़बड़ों से थोड़ा बच पाए इसलिए कुछ उपाय बताइए।
तुला राशि के लोगों को अक्सर फूल वाले पौधे लगाने चाहिए और अगर नहीं लगा सकते तो फूल बांटें। सफ़ेद पुष्प यह अपनी स्टडी टेबल पर या पूजा में या जहाँ ये बैठते हैं वहाँ ज़रूर रखें। दूसरी बात यह है कि अगर इनके जीवन में बहुत परेशानी आए तो ये चांदी की चेन अपने गले में धारण कर लें। और तीसरी बात, कभी ना सोचें किसी को धोखा देने की और किसी की निंदा करने की, तरक्की इनकी हो जाएगी।
जी, तो अब वृश्चिक राशि के क्या गुण होते हैं Guruji?
वृश्चिक राशि के जो लोग होते हैं ये अपने में मस्त रहते हैं और अपने कार्य करते चले जाते हैं और दूसरों के कार्य पर या दूसरों की प्राइवेसी या उसके व्यक्तित्व का बहुत ज़्यादा परवाह नहीं करते, उसका ख्याल भी नहीं रखते। यही कारण है कि वृश्चिक राशि के लोगों के घर में विवाद बहुत होता है इनकी वजह से, चाहे माता पिता के साथ इनका विवाद हो, चाहे बच्चों के साथ विवाद हो, चाहे जीवन संग साथी के साथ इनका विवाद हो, लेकिन इनका विवाद बना रहता है। दूसरी बात यह है कि स्वास्थ्य की दृष्टि से वृश्चिक राशि एक कमज़ोर राशि है, तो पेट की समस्याएं, हड्डियों की समस्याएं ये इनको रहती है। तो वृश्चिक राशि, लेकिन अगर कुल मिला के देखा जाए तो ये गो गेटर्स है, आगे तेज़ी से निकल सकते हैं और इनको अपनी कुछ चीज़ों पर काबू पाना है और उसके बाद तो देखिए फिर क्या तेज़ी से ये कुलांचे भरते हुए हिरन की तरह भागेंगे।
और वो चीज़ें क्या हैं जिन पर उन्हें काबू पाना चाहिए?
प्रेम करना सीखें, सबसे महत्वपूर्ण बात, और सेल्फलेस लव। और यहाँ जब मैं लव की बात कर रहा हूँ तो ये घर घर के बाहर भी है, सेल्फलेस लव। इनका हृदय बड़ा और विशाल होना चाहिए। इन्हें बहुत ज़्यादा प्रोटीन नहीं लेना चाहिए, या लें तो डॉक्टरी सलाह से ही लें, चिकित्सीय सलाह के बिना ये प्रोटीन का सेवन ना करें। घर में यदि किसी को भी आर्थराइटिस रहती है तो इनको ध्यान रखना चाहिए। खीरा, टमाटर, अमरूद, चावल, इसका सेवन बहुत कम करें, बहुत कम करें। और जल खूब पिया करें, जितना पी सकते हैं ये जल पिए। लगभग दिन में आठ गिलास जल तो इनको ज़रूर पी लेना चाहिए और खुश रहने की कोशिश करें।
ये तो प्रिकॉशंस की बात हो गई Guruji, इनको कोई विशेष उपाय भी करना चाहिए?
तांबे की अंगूठी ये धारण करें अनामिका में। और दूसरी चीज़ ये है कि हनुमान जी का पाठ ये करें, जप करें और उगते हुए सूर्य को अवश्य देखें। बस ये इतना भी अगर कर लेंगे तो निश्चित रूप से इनके जीवन में बहुत तरक्की होगी। एक चीज़ और है, वृश्चिक राशि के लोगों को घूमना खूब चाहिए और ऐसी जगह घूमना चाहिए जहाँ पर बहुत सारा पानी हो, ठीक, तो इनके जीवन में तरक्की खूब होती है।
बहुत बहुत धन्यवाद Guruji. आज के लिए हम इतनी ही राशियों पर बात करेंगे और आगे की राशियों को हम अगले एपिसोड में लेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। Guruji, क्या अब हम प्रश्न उत्तर पर चलें?
हाँ।
डेट ऑफ बर्थ है 30 अगस्त 1985, टाइम है 9:45 AM, place है न्यू दिल्ली। 2018 में शादी हुई थी, पत्नी ने कोर्ट केस किया है।
देखिए, इस प्रकार की जो हॉरोस्कोप्स होते हैं उसमें विवाह का कोई बहुत सुख होता नहीं है। तो मैं यही कहूँगा कि जल्द से जल्द चीज़ों को सेटल कर लीजिए और आप एक साधु की तरह जीवन जीने की आदत डाल लीजिए, नहीं तो धोखे पे धोखा ही होता चला जाएगा। ठीक है, मेरी बात को हल्के से ना लीजिएगा, ये महत्वपूर्ण है। फिलहाल मैं एक चीज़ और कहूँगा कि ओम अंग अंगारकाय नमः, अंग अंग नहीं है, ए यू एन जी बोलेंगे, लेकिन अंग, ओम अंग अंगारकाय नमः, इसका जप आप नियमित रूप से करना शुरू करिए और मछलियों को आप दाना ज़रूर खिलाएं। ये दो उपाय हैं। फिर भी मैं कहूँगा कि इससे जो फ़ायदा भगवती को देना होगा देंगी, लेकिन एक चीज़ मैं ज़रूर इसमें कहूँगा कि सुख नहीं होता विवाह का।
जी, अगला प्रश्न है Guruji, डेट ऑफ बर्थ है 4 जनवरी 2001, समय है 8 PM, स्थान है दिल्ली। देश के लिए कुछ बड़ा करना चाहता हूँ, यूपीएससी निकालना चाहता हूँ, पर कंसंट्रेशन की भी कमी है, मार्गदर्शन कीजिए।
आप बड़ा तो कर सकते हैं, लेकिन इतना भावुक व्यक्ति जो होता है, जो लगातार अपने एम्स को बदलता रहता है। इसमें इंटेलिजेंस होने के बाद भी ये अपने एम को प्राप्त नहीं कर पाते। मेरी बात को ध्यान से लीजिएगा, ये मत सोचिएगा कि मैंने कोई कड़वी बात कही। अक्सर कड़वी गोली से ही ठीक होते हैं। तो जो मैं आपसे कह रहा हूँ इसको कीजिए। बाकी आपके पास 2028 तक का समय बड़ा अच्छा है और उसके बाद जो समय है ये और भी अच्छा है। आप अगर चाहें तो यूपीएससी आप इसमें निकाल सकते हैं। यानी कुल मिला के अड़तीस तक, अगस्त 2038 तक का जो आपके पास समय है, इस समय का आप सदुपयोग करें तो सक्सेस श्योर शॉट मिलेगी। और आपको क्या करना है, ओम नमः शिवाय, शिवाय नमः ओम, बस ये जप आप अपना करना शुरू कर दीजिए। और कुछ लोगों की जो कुष्ठ रोगी हैं उनकी सेवा ज़रूर कर दिया कीजिए शनिवार को या सोमवार को, बस। और मेहनत कीजिए, खूब जम के मेहनत कीजिए, सिलेक्शन हो जाएगा। अच्छे योग हैं।
जी Guruji, अगला प्रश्न है, डेट ऑफ बर्थ है फिफ्टींथ नवंबर 1980, समय है 1:23 पीएम, जायदपुर, लखनऊ।
जी। जी।
2016 में शादी हुई थी और उसके बाद मारपीट शुरू हो गई। अभी अलग अलग रहते हैं और तीन साल का एक बच्चा भी है। क्या इन्हें अलग अलग हो जाना चाहिए?
ना चाहेंगे तब भी हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो बुध की स्थिति है, सूर्य की स्थिति है, ये बहुत अच्छी तो है नहीं। इसलिए अगर ये नहीं भी चाहेंगे अलग होना तो भी परिस्थितियाँ कुछ ऐसी बनेंगी जो प्रतिकूल होंगी और ये अलग हो जाएंगे। तो मैं तो आपको यही सलाह देता हूँ कि आप बच्चे को अच्छे से पालिए, बच्चा आपको मिल जाएगा। बच्चे को अच्छे से पालिए और आगे बढ़िए, पीछे की चीज़ें भूल कर आगे आपको बढ़ना होगा तो आपको लाभ अवश्य होगा और आप अच्छी अर्निंग भी जीवन में कर सकते हैं।
8 दिसंबर 1998, समय है 9:15 पीएम, बक्सर, बिहार। यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं बट स्ट्रेस, एंजाइटी और डिप्रेशन की समस्या है।
देखो बेटे, जहाँ तक सवाल है आपकी एंजाइटी, तो ये तो गायब होती है। क्या करना है आपको, सोमवार को दूध बांटना है और रोज़ाना एक माला रुद्राक्ष की आप लेंगे और उसमें नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय का जप करेंगे पांच मालाएं। दूसरी बात, एक माला जो जप की नहीं होगी ये अलग होगी। इस एक माला को आप हमेशा पहन के रखें और जम के मेहनत करें, सिलेक्शन हो जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद Guruji, आपने इतने सारे प्रश्नों का उत्तर भी दिया और हमें राशियों के बारे में भी बताया। अब हम आपसे जानेंगे एक पेरेंटिंग टिप।
आज मैं उन बच्चों के बारे में बात करता हूँ जिन बच्चों के अंदर जिद बहुत है और जिद की वजह से वह जानबूझकर गलत स्टेप उठाते हैं। जिद की वजह से क्या करना है, ऐसे बच्चों से बैठिए, ज़्यादा से ज़्यादा बात कीजिए और त्रिधातु, सोना चांदी और त्रिधातु यानी सोना चांदी और तांबा, इसकी एक चेन बनवा दीजिए। वेट कुछ भी हो सकता है, ये उनके गले में सोमवार या मंगलवार को डाल दीजिए। बस इतना सा काम कीजिए और ऐसे बच्चों की ज़िद दूर होने लगती है और ये जीवन में इनकी ज़िद बड़ी पॉजिटिव हो जाती है और अच्छा काम ये लोग कर पाते हैं।
जी Guruji, तो अब हमने एपिसोड में इतनी सारी चर्चाएं तो कर ली हैं, अब हम अपनी ऑडियंस से विदा लें।
हम्म। हाँ, लेकिन प्लीज़ ऑडियंस, क्या बोलते हैं,
शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट भी ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा।
हाँ, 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 यस,
तो अगले थर्सडे तक के लिए आप सभी लोगों को राम राम, नमस्कार, भारत माता की जय।
जय।
जय भारता, जय भारता, जय भारता।